इसोमेट्रोपिया होता है, इक्वल रिफ्रेक्टिव स्टेट अफ बोथ आइस और टू आइस, ओके, मतलब इसमें जो रिफ्रेक्टिव पावर आता है दोनों भी आखोगा, वो इक्वली रहता है, अगर राइट आए को आपका प्लस वन है, तो लेफ्ट आए को भी प्लस भी बेंगी होगा, इसमें कोई डिफ्रेक्टिव पावर है, उसमें कोई भी डिफ्रेक्टिव नहीं आता, उसे हम इसोमेट्रोपिया बोलते है, ठीक है?